फ्रेंड्स, मैं Naveen Kumar, मेरे youtube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, वेबसाइट के बारे में जानकारी में एक नया टॉपिक मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ। बहुत से सवाल होते हैं। सबसे ज़्यादा मेरे को दिक्कत जो लगती थी, तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप लोगों को भी, जिन लोगों को नहीं पता, मैं इंटेलेक्चुअल बुद्धिजीवी जो है उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो बिल्कुल नए हैं, बिगनर हैं, स्टार्ट करना चाहते हैं, उनको सबसे ज़्यादा मैं एक चीज़ समझाना चाहता हूँ, images. आपको अगर images पे एडिटिंग वगैरह करना आ गया तो समझ लीजिए आप आधे से ज़्यादा वेबसाइट बनानी सीख गए। सबसे ज़्यादा जो आपको वर्क करना पड़ेगा images पे करना पड़ेगा, क्योंकि images जल्दी रैंक होती हैं। एक पिक्चर, एक फ़ोटो पिक्चर इमेज जो है अगर आपने कहीं लगा दी तो वो आपका कम से कम कम से कम 500 वर्ड या 100 वर्ड की कहानी बिना बोले उस इमेज से पता चल जाएगी। तो इमेज का तो बहुत रोल होता है। आप जो है फोटो या बुक के कवर देख के भी समझ जाते हो कि इस बुक के अंदर क्या है। थंबनेल जो होता है इमेज ही तो होती है एक, पर थंबनेल देख के आप तुरंत समझ जाते हो कि इस वीडियो के ट्यूटोरियल में क्या है या किस तरह की चीज़ें हैं। तो सबसे पहले कुछ बेसिक सवाल आप सीख लीजिए जो आपके मन में आएंगे और जिनके जवाब ये अभी आप ये मत सोचिएगा कि मैं आपको इनको करके नहीं बताऊंगा, ये तो मैं अभी आपको दिक्कत जो होंगी इनके बारे में थोड़ी सी चीज़ें बता रहा हूँ, जो आपके कुछ सवाल दिमाग में से जो निकलते चले जाएं, हल्के होते चले जाओ धीरे धीरे। आपको ऐसा ना लगे कि यार इतना सारी चीज़ें हम कैसे सीखेंगे। तो जब मैं सीख गया तो मैं सीख गया तो आप भी सीख सकते हो, मैं कोई दूसरे लोग से तो आया नहीं हूँ। तो मैंने आपके लिए वेबसाइट भी बना रखी है डेमो के लिए। बेसिकली जो मेन वेबसाइट होती है उनके बारे में नहीं बताया जाता, क्योंकि जब आपके एड इंप्रेशन आते हैं और आपने खात हैकर्स पीछे लग जाते हैं, हेटर्स पीछे लग जाते हैं, इस वजह से। पर मैंने आपके लिए एक वेबसाइट बना के दिखाने के लिए और एक वेबसाइट शुरू से कैसे बनाएंगे वो मैंने आपके लिए सोच रखा है कि डोमेन नेम से लेके स्टार्टिंग से लेके एंड तक का मैं आपको सारी चीज़ बताऊंगा। जब सिस्टम पे आप होते हुए देखेंगे ना तो ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी, और जब आप ये चीज़ समझ लेंगे तो आपको वो चीज़ बहुत जल्दी समझ में आ जाएगी। तो सबसे पहले इमेज में क्या होता है, मेन टाइप ऑफ इमेज क्या क्या होते हैं। जैसे कि <clears throat> हमारे को जो यूज़ होते हैं पीएनजी और जेपीजी का हमारा ज़्यादा यूज़ होता है। फॉर्मेट एक तरीके से बोलते थे कौन से फॉर्मेट में, ये आप थोड़ा सा दिमाग में रखेंगे, ये शायद आपको पता भी है। कोई कभी-कभी क्या होता है जेपीजी फॉर्मेट को नहीं मानते। जैसे मान लीजिए मेरा यूट्यूब पे अभी नीचे एक छोटा सा इमेज लगा हुआ होगा, यूट्यूब में आप देख रहे होंगे, तो ये बेसिकली पीएनजी इमेज है। अभी इस पे मेरे जेपीजी शायद ये लेता नहीं है, तो इसका भी ध्यान रखना होता है। अच्छा, इसी फोटो पे बता देता हूँ मैं, इस, इसका इतना सा साइज है, तो एक साइज की बात होती है डेढ़ सौ बाय डेढ़ सौ का है, यानी कि एक इंच में डेढ़ सौ पिक्सल बाय डेढ़ सौ पिक्सल। अगर आप इसे बड़ा करेंगे तो ये फट जाएगा।
जो आपने प्रिंटिंग में कभी ये सुना है, जैसे कि मैं एक आपको एग्जांपल बता दूं, हमारा मैट्रेस का काम है और जो मैट्रेस का आपने वो देखा है इकतीस बाई छब्बीस का सत्ताईस का एक नाम जिस पे लिखा होता है, ब्रांडिंग जो होती है, वो इतने से फॉर्मेट में बनाता है, पर जब वो प्रिंटिंग वाला होता है वो उसका साइज बताता है कि इस साइज का हमको बनाना है, ताकि वो इतने बड़ी फिल्म बनाए तो वो फटे ना पिक्सल। कहने का मतलब आप समझ गए ना कि इमेज जहां पर जिस एरिया में यूज होनी है ज्यादा करने में फटे ना, वो पिक्सल होते एक तरीके से। अच्छा, इसका साइज की बात करें तो साइज भी बहुत मैटर करता है। आप जैसे कि मान लीजिए थंबनेल पे बड़ा फोटो लगा देंगे, वो इधर उधर से कट जाएगा। थंबनेल किसे कहते हैं? थंबनेल जो आप देखते हो ना यूट्यूब के चैनल पे, जब जिसे देख के आप क्लिक करते हो जो फोटो आता है वो थंबनेल होता है। आप बड़ा लगा देंगे तो नहीं समझ में आएगा। तो आपको क्या साइज लेना चाहिए थंबनेल का, वो आपको पता होना चाहिए। अच्छा, इसका साइज आपने एक फोटो बना दी, ठीक है, तो अब बनी हुई फोटो है, क्या आप उसका साइज कम या ज़्यादा कर सकते हैं? जी हाँ, बहुत आसानी से कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? ऑनलाइन बहुत सारे वेबसाइट हैं, टूल्स हैं, आप उस पर डालोगे, साइज लिखोगे और वो आपका कन्वर्ट करके दे देंगे। तो आपको वैसे कुछ नहीं करना इसमें। फिर ऐसी पिक्सल्स का होता है, पिक्सल्स कैसे कम ज़्यादा होंगे वो भी उसी तरीके से हो जाएंगे। अच्छा, ये images कहाँ से लें? <clears throat> अब आप हर चीज़ की फ़ोटो खींचने नहीं जा सकते, कोई प्लेन चाहिए, कोई ट्रेन दिखानी है आपको अपनी वेबसाइट में, कुछ भी बताना है। तो जैसे कि अगर आप मेरे फ़ोटो पे से कुछ उठा के अपने में डाल दोगे तो कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा, वो गूगल उसको सर्च कर लेगा, इजीली होता है। तो पिक्साबे, जैसे मैं पिक्साबे यूज़ करता हूँ, बहुत सारी वेबसाइट है, पिक्साबे है, आप उसमें से download करेंगे, उसमें आप करना चाहें तो अपने हिसाब से चेंजेस भी कर सकते हैं, अलाउ है। बाकी आप गूगल पे भी जाकर टूल में जाके और जो है एक सेक्शन है, मैं आपको करके बता दूंगा किस तरीके से वहाँ जो सारी नीचे यूज इमेज आती है, रीयूज़ करके एक ऑप्शन आता है, आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। इमेज से आपकी वेबसाइट भी तेज़ी से ऊपर ग्रो करेगी, क्योंकि गूगल जो है इमेज के हिसाब से भी कभी-कभी आप क्या होता है, जैसे इंडिया का मैप है, आप इंडिया का मैप करोगे तो images पे जाके क्लिक करोगे ना, इसी तरीके से फिर वो उसकी वेबसाइट पे भी ले जाएगा कि कहाँ वेबसाइट पे, तो वो उस टाइप से भी जल्दी ग्रो करती है। और अभी क्या होता है, जैसे आप स्निपेट एक सुनोगे, आप कोई भी चीज़ सर्च करते हो तो एक सामने एक फ़ोटो आती है आपके, तो अगर आपको जो फोटो में चार्ट में दिख रहा है वनस्पत दूसरी वेबसाइट के, आप उस पर क्लिक करोगे तो ये एक ह्यूमन नेचर है, एक साइकोलॉजी है कि जो चीज़ चार्ट वगैरह फोटो वगैरह होती है हम ज़्यादातर उस पर क्लिक करते हैं, तो इस चीज़ में भी फ़ायदा करती है। कैसे यूज़ करना है इसको, <clears throat> जैसे मान लीजिए मैं आपको एग्जांपल बता दूं, बहुत सिंपल होता है, कोई इसमें कोई इस तरह की चीज़ें नहीं होती। मैं जैसे यूज़ करता, एक अभी आपको फ़िलहाल छोटी सी बता देता हूँ, कैनवा डॉट कॉम। इसमें जाएंगे, सबसे पहले हमको जो साइज़ लेना है कस्टमाइज साइज, वो मैंने लिख लिया इतने बाय इतने का। अब मेरे को एक ब्लैंक वो मिल गया। ये कैसे होता है कैसे नहीं होता ये बात आप बाद में देख लेना, मैं आपको ये सब चीज़ करके बताऊंगा सिस्टम पे। फिलहाल आप ये बेसिक बता रहा हूँ कि ऐसा भी कुछ होता है। फोटो मैंने download कर रखी, उधर से उठा के डाला, उस पर टेक्स्ट लिख दिया, सब चीज़ लिख दी, और वो उठा के मैं उसका फॉर्मेट जेपीजी करना चाहूँ, पीएनजी करना चाहूँ, वो सब हो जाएगा। एक टूलर डॉट कॉम एक वेबसाइट है, उससे आप उसका साइज Compress कर सकते हो। साइज छोटा करना क्यों ज़रूरी होता है, ज़्यादा बड़े हैवी साइज की फ़ोटो होगी तो हमारे वेबसाइट को उठने में टाइम लगेगा, ज़्यादा वजन का आदमी होगा तो उसको उठाने में टाइम लगेगा वनस्पत कम वजन के मुकाबले। अभी आपने एक बैलून बना दिया, हवा हवा भर दी, बाहर से आकृति उसकी ऐसी है, वजन नहीं है उसमें। या आपने एक थर्मोकोल का खिलौना बनाया, एक लोहे का खिलौना बनाया। अब देखने वाले हो तो हम तो इमेज के हिसाब से देख रहे हैं ना, जो थर्मोकोल का खिलौना है वो इजीली वजन में आसानी से उठेगा, ऐसे लोहे वाला तो जो पिक्सल्स बढ़ जाते हैं उसके पिक्सल्स को कम कर देते हैं बेसिकली, उसकी इमेज पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जितनी हमें चाहिए उतना हम यूज़ करते हैं। दोस्तों इसी तरह के नए नए आपको मैं वीडियो लेके आता रहूँगा और बहुत जल्दी जल्दी लेके आऊँगा। और आप अगर वेबसाइट सीखना चाहते हैं और उससे पैसे कमाना चाहते हैं, वेबसाइट आप वेबसाइट से कैसे कमा सकते हो, थोड़ा सा मैं ये भी बता दूं, इस मेरा कंसेप्ट क्या है। ये आपने ब्लॉग लिखा और ये आपकी वेबसाइट है, इस ब्लॉग में आपने किसी चीज़ के बारे में लिखा है, यहाँ पर एक लिंक दे देंगे। ये मेरा जो एक मैं मनोवैज्ञानिक तरीका यूज़ करता हूँ, ह्यूमन नेचर क्या होता है वो यूज़ करता हूँ। आप डायरेक्ट इस पे ना भेज के आप यहाँ एक आर्टिकल लिखेंगे। जैसे मान लीजिए मैंने मैट्रेस के ऊपर कोई आर्टिकल लिखा, अब जो भी मैट्रेस के बारे में कुछ ढूंढना चाहता है वो मेरी वेबसाइट पे गया और यहाँ मैंने उसको एक लिंक दे दिया कि वो इस लिंक पे क्लिक करेगा तो डायरेक्ट मेरी वेबसाइट पे पहुंच जाएगा। तो ये एक तरीके से मेरी वेबसाइट पे पहुंच गया। अब वो मेरी वेबसाइट पे पहुंच गया तो मेरे पास तो एक विजिटर आ गया, कस्टमर आ गया, क्योंकि ये मेरी ई कॉमर्स है। जो यहाँ से मैं अर्निंग करूँगा वो मेरी ऐड के थ्रू होगी और किसी चीज़ के थ्रू होगी, जो है एफिलिएट के थ्रू होगी। ज़रूरी नहीं है मैं हर किसी को मैं यहाँ भेज के पैसे कमाऊँगा। मैंने कोई आर्टिकल लिखा और उस पर मैंने अमेज़ोन का कोई प्रोडक्ट जैसे रिव्यू कर दिया, लैपटॉप का, मोबाइल का, कंप्यूटर का, अच्छा सा लिखा, उस पर जब कोई बंदा यहाँ क्लिक करेगा उस पर तो अमेज़ोन पे चला जाएगा। अमेज़ोन पे जाने के बाद में अगर उसने 24 घंटे में लैपटॉप नहीं लिया, कुछ नहीं लिया, कुछ भी ले लिया इसके अलावा, तो उसका जो परसेंटेज कमीशन है वो मुझे मिल जाएगा। ऐड के मुकाबले एफिलिएट से ज़्यादा कमाई होती है, बहुत तेज़ी से कमाई होती है, बहुत आजकल ट्रेंड में है। अभी खाली बैठे हो घर पे करने के लिए कुछ है नहीं तो ये सभी कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, नेक्स्ट वीडियो बहुत ही अच्छी आने वाली है। धन्यवाद।